सुनातन अमर आत्मा परमात्मा रुपले अनन्द मात्रमा सबई सधाई रई रणलाई आत्मा ग्यान को दैनिक परवचन कारेक्रम अखंड सुख अध्वैत प्रदित बलराम जिसी स्वरस्वतिको सात्मा हर एक दिन दिवसो एक पैंतालिस वजे देखी सवी मा प्रेमले अविवादन यो आत्मा ग्यान को परवचन कारेक्रम मा मानिस सबई केवल आत्मा रुपले मात्रै रही रहन सकीनी बारे मा बतावनी परियास्राय कोंच अर्थात आत्मा बन्नाले सवेको बास्तव सोरूप हो और आत्मा अमर हो संथा इस्वक शान्ती मा मुक्त रुपले रही रान लाए आत्मा रुपले रही रान नुपर्ने होंच आत्मा को जो अयुएक्ति छा आत्मा बारे जो बतावन चा इसको आधार हो जो आत्मा ज्यानी भाई शकनु भावक चा केवल आत्मा रुपले मात्रे रही राखे रा आनंदे आनंद मा जो जो ग्यानीय रो रही रौनु भाख चा महार का आधार में साथाई संसायर को सरवत्च जो धार्मिक शास्त्र बेद शास्त्र जो बईदि को जस्मा बेद को बनन छा र बेद को सायर बेदान त अर्थात उपनिशात को बनन छा रजशको अध्यन मनन ले आत्मा में परिणती मैनि सबय को सजीले हुन सक्छा तेसको आधार में बनन भाई रहाएगा होंचा यो कारिक्रम में आत्मा रूपले रही रहानी काई शंधर में अधार में जो कारिक्रम वह हुन छा प्रकांद ग्यानी अवद्योद को यो अवद्योद गिताय को अश्टम अध्याय को अध्याय को आठ सुलक को आधार में, ती सुलक में की भन्ये कुछ बने, जस्तो कपड़ा धुलोले मैलो हुँँच, अथवा शरीर, धुलो मैलो मैल आधिले जो अशुद्धा हुँच, फोहर हुँच, इने रुलाई दोहेरा सभागर्न शकिनच, ती स्तेई, आमी सबेशांगा जो चित्त छो, ती चित्त लाई सुद्धा गरेरा, आत्मा मैं परिणाती हुँच, आत्मा रुकले, रही रहेरा मात्राई, निरोगी भायरा रहेरा शकिनच, निरोगी यहां जो आर्था हुँच, ती यो के बने, यहोड़ाता सामाने ता वो सुस्त तालाई लियरा निरोगी भायिंचा बने, यो बेद बेदान्त को पर्संग में रोग बने को चिन्ताओ, इच्छाओ, आशाओ, जासमा चिन्ता, इच्छा, आशा रही रहांच, ती रोग रुपो, निरोगी हुँच, आत्मा मात्राई स्भागी अशाओ, साम्या मात्राई रहांच, इस आत्मा मात्रा रहाओ, इसस भाग वहले शंधा आननदiblगी खिटी बहाय राख ने उन्हारे, शुकस्वांति मात्रा मात्रा मा शंधाлучी गयाञी रुपले खिटी बहाय राखमी हुँच, ती अवस्थामा दार्वा, डिय धार्न द्धान आथीगरी शके रहा तर्फ कपरेणाम स्फर में लेना सीक्षा ден मार यरी प Hampshire hai हורה ॅ यदित संद्धर अध्या ड़ी बताउनि परियास घरने !! शरीर दुले दुलोले अथा मैल आदिले असुद्धा होंच तेस्ताई कपड़ा दुलोले मैलो होंच दुलो मैल आदिले पसिना आदिले असुद्धा होंच कपड़ा शुरुमा आफई मा असुद्धा चाई ना शुरुमा फोरो तो वही ना तर पसि मैल आदिले गर्दा दुलो आदिले गर्दा पसिना आदिले गर्दा ते फोरो उने जांच आदिले आदिले शाबन आदि शर्फ आदिको पर्युक्त गर्दा आदिले शफा गर्दा आदिले शफा रुप्या लगाऊनों सक्छों अब यह तर लुगा को पर्शंग हो तर आजकाल केचा बने लुगा लाइने महत्तो दिया होंच अर्था रामरो लुगा लगाए पसि महात्मा भाईन चा बनने अस्तो पनी सामान तया देखिन चा रा लुगा माति बड़ जोड होंच अर्था टेलर अनुसार आमी संचालित होंच अर्था टेलर ले इस्तो डिजाइन अईलेगो यह वने पसि आमी ते अनुसार बाट परभावित होंच अर्था लुगा लाइने आमी ले मुख्या आपु ठान्चाओ अर्थाता आमी लुगा माँ लुगा नयानोय डिजाइन को लगाऊने आपडिया लुगा बाथ और आपने वग्दित्तोक दालकाऊने खोजने आपडिया महान दालकाऊने खोजने तर ने मुपेशचा दंग ynічरा झाल बास्टोविकल्पार केशो आपको चित्ता कस्ता, औरोम की कि मानश वने हो तो चित्ता अनुसार आपनो चित्ता कुन थिती माँच अथो अरका को अरुको चित्ता कस्तुप थिती माँच आमिले त्यो अनुसार आमिले पुजन परियास गरेऊं बने आमरोज जीबन सफल होंच नकी कपड़ा में और यो चित्ता बनने कुरा सभन्दा नजीक्र सभईको भित्र छो तेसेले आमरोज बाइदिक सभ्वेता में बाइदिक परंपरा माता केचा बने मुख्ये रूपले चित्ता लाइने शुद्ध गराउनु पर्छो तेन्याकी बास्तविक आपला जानना लाए औरुला जानन जानना लाइ चित्ता लाइने हरनुपर्छो बनेरा लुगा बन्दा ज्यादा महत थे चित्ता लाइने वयतिक परंपरा ले दियेको हैं आप एशंधर में आमिले गीतालाई याद्गरणा सक्छों ठिसमां चित्ता शुद्धी बारे बतायेको छो अशुद्ध चित्त लाई सुद्ध चित्त गराये रूपले संधे आनंद मा परिपुन मा रही रन लाई बताईये गुछ निश्काम कर्म योग निश्काम भक्ति योग इस आधन उन तो चित्त लाई सुद्ध गरने चित्त लाई बिशुद्ध गरने अर्था ज्यादा सुद्ध गरने इस तो चो निशकाम कर्म के वने रहा आपना कर्टब्बे समझे रहा आपना कर्म भर गरी राह एक तुर फल्कों आव्चा एक्षें मा नजुन्युन्दी निश्वर्मा अरपीद भायरा आपना दवैनिक कामकाज अरू नितियनेमितिक काम अरू करतव्य भावले गरी रहने इस्तो लाई निशकाम कर्म योग बनींच इस बाट की होंच बने इसको परिणाम ले वस्तमा आपुत शुद्ध चैतन्य परकास रहाच बनने इस्तो मोटा मोटी गियान होंच निशकाम कर्म योग बन अर्थात आपुत महान रहाच बनने कुरा आउंच यो चाहिनी इस्तो शुद्ध क्यों शुरुआथ को परिणाम होच यो बन्ना अगारी गएर निशकाम भक्ति बाट की होंच बने अर्थात आपनो जो शुद्ध चैतन्य परकास हो त्यसमा शोड लोन जान छत यो भकति बाट беспके हैं निश्काम भकति वनेको आपनो सोडुलिनमे प्रेम बोड़ दे गई रहा आपने दयनी ग्मकाज होर। तर आपने धार्णा की होंच निश्काम करमयोग बाट जानीयको सुद्ध चैतन्य प्रकास बनने जो मान बस्तु हो आत्मा रूप हो आफुतियो रह चा बनने गाढा रूप होंच अटल रूप होंच यही अटल रूप बाट और निश्काम करमयोग न भक्तियोग कु परिण आत्मा रूपले थिती बन्चा। आत्मा रूपले थिती परिपूना हो, सनातन हो, सदा आनंद आनंद हो, मुक्त रूप हो। आत्मा रूपले थिती बन्चा। आत्मा रूपले थिती परिपूना हो, सनातन हो। सदाकालीन हो, सबैको बास्तप निजी शरूप हो। तर बाहिरी द्रिष्टी लेकी गर्चा बन्चा। यो भित्री जोच महत्यो पुण कुरात्यो धाकीन चा। त्या कातिरो पर्ना जान्चा। ते साहिले बाहिरी भाव उन्नु हो आत्मा इस्ता कारण चानी पाप। जोड़ बाहिरा ना सदाकालीन, ते शवाट पाखा परियो ।। त्या कारण चित्ते सद्वित्व घर्नु परिचा। चित्त कारण रिणको लाई निश्काम कर्मय भक्तियो घर्नु परिचा। अनि आमी चाहिने निरोगी उने परियास गरनु पड़ चुना माने निरोगी भाईन छा आत्मा रूपले रोग क्यो हो बन्ना खेर स्तोगी बनियो चिंता चिंता अनि इच्छे आशा जहां समय रहन छा ताहां समय रोगी हो तेसले निरोगी उने लाई इतिन्टा रहित अर्थात कियोल आत्मा मा रही रहन बाट मात्राई सम्भब होन्छ एस खारनले यो चित्त सुद्ध पूरवक आत्मा मा ठिती अनुशार एसरी रहे पचे आपनो सदाकाले सनातने सोरुब मा ठिती होना जान्छ परिपुन्णता मिन्छ एस तो परिपुन्णता भाई सके पची तेस पची कुने साधन तिरे लागनुपर ने आउसेकता होते किना कि सबै साधन अरोको निचोडवा आत्मा मा प्रणेती त्यो भाई सकेको छ आत्मा रूपले होनाले धारन धान ध्यान आधी जोग गर्णुपर ने थियो साधन आधी अरो पहिला ती सबै कोरा पूरा भाई सकेका चान्छ किना आत्मा मा परिणत भाई सकेको एसरी सनातना आत्मा परिप्पून सुखसान तिले सदाकाल रहे रनो हो आमी सबैको महान कर्तभ्य रैशको फल रहरे लाव होन्च यो आजको प्रस्चंग बाकी प्रस्चंग भली होने चा जैपस्पतिना